तो हे फ्रेंड्स, फिर से बात करने वाले हैं यार वेदांता के बारे में। ढाई सौ रुपये से आपको बता रहे हैं, तीन सौ चौदह हो गया, बहुत शानदार। फिर से एक बार चार्ट देखिए ऊपर की ओर है और चार्ट को रीडिंग करना भी इस वीडियो में हम सिखाएंगे आपको, लेकिन उससे पहले कुछ देखिए न्यूज आ रही हैं, उन्हें देखेंगे। साथ ही साथ आपको बताना चाहूँगा कि आप हमारे अगर पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो के लिंक दिया है हमारे WhatsApp ग्रुप का, वहाँ जानकारी आप ले सकते हैं। सिर्फ सौ रुपये पर मंथ में आपको वहाँ short call, long term call और इंट्राडे बताया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए देख लेते हैं क्या न्यूज़ है वेदांता में आज। लास्ट में चार्ट रीडिंग में आपको बताऊंगा, तो वीडियो में बने रहिएगा। चलिए देखते हैं। देखिए पहले जो अभी तक शेयर भागा है वो क्यों भागा है, उसका कारण था कि एक न्यूज़ पहले आई थी कि जो इनकी Barmer oil and gas block है वहाँ दस परसेंट रेवेन्यू लेना चाह रही थी भारत सरकार, लेकिन ये केस सुप्रीम कोर्ट में ये ले गए थे और वहाँ जाकर सुप्रीम कोर्ट ने पक्ष में सुनाया वेदांता के एक फैसला कि भाई भारत सरकार इसको नहीं ले सकती है, तब फिर शेयर भागने लगा। अभी क्या न्यूज़ है उसको भी देखते हैं। देखिए चलते हैं सीधे न्यूज़ पर। साथ ही साथ देखिए एक न्यूज़ ये भी आई थी कि डेढ़ लाख करोड़ रुपए से ये प्लांट लगा रहे हैं वेदांता रिसोर्स और फॉक्सकॉन मिलकर गुजरात में, और इसमें एक सियासी बवाल भी मचा था क्योंकि पहले ये महाराष्ट्र में लगना था। तो कंपनी के जो सीईओ हैं उन्होंने कहा था कि कुआं खुदेगा तो सब पानी सबको मिलेगा, और महाराष्ट्र में जो है देखिए इससे भी बड़ा प्लांट लगेगा। साथ ही साथ बताया था कि अभी जो है कंपनी ने फंडामेंटल रॉ मटेरियल मटेरियल्स बनाने शुरू कर दिए हैं। और आज की जो न्यूज़ है अब उस पर चलते हैं सीधे। तो देखिए आज की न्यूज़ देखते हैं, और आज की न्यूज़ में जो है बहुत ही शानदार चीज़ आपको देखने को मिलेगी, और वो ये है कि म्यूचुअल फंड ने डाटा आया है म्यूचुअल फंड्स का, और म्यूचुअल फंड ने हिस्सेदारी बढ़ाई है। देखिए जो निफ्टी फिफ्टी का ईटीएफ है उसने तीन परसेंट, एक्सिस ने हाँ थोड़ा सा कम की है minus ten point three three percent, लेकिन यहाँ आप देखेंगे तो टाटा ने चार सौ परसेंट बढ़ाई है लगभग तीन सौ चौरानवे परसेंट, और I D F C ने बढ़ाई है चौबीस सौ परसेंट। तो कितना बड़ा जंप इनकी होल्डिंग में आपको देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ देखिए आदित्य बिरला ने अपनी होल्डिंग को जस्ट का टस रखा हुआ है, कोई ना ही बढ़ाई है ना ही बेची है। और इसका जो मेन कारण है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए तो देखिए जो कारण है वो ये है कि ये पैंतालीस सौ परसेंट तक का डिविडेंड देती है कंपनी, और अगर डिविडेंड हिस्ट्री इसकी देखी जाए तो दो हज़ार बीस में आप देखेंगे कि फरवरी में तेरह का दिया, फिर अप्रैल में इकतीस का, साढ़े इकतीस का और साढ़े उन्नीस का जुलाई में। कुल मिलाकर अभी तक जो डिविडेंड कंपनी दे चुकी है वो दे दिया है बासठ रुपये का 2022 में, और कितना प्राइस था 200 के आसपास, ओ सॉरी 300 के आसपास का। जब पिछले साल देखें आप 2021 में प्राइस था लगभग 150 के आसपास, तब भी दिया था कंपनी ने बत्तीस रुपये का डिविडेंड। और 2020 में जब नब्बे रुपये का शेयर था तब आप देखेंगे तब भी दिया है कंपनी ने तेरह, सॉरी नौ रुपये पचास पैसे और तीन रुपये नब्बे पैसे, बारह रुपये चालीस पैसे के आसपास का नब्बे रुपये के शेयर में डिविडेंड दिया है। तो डिविडेंड कंपनी बहुत अच्छा दे रही है। और अब जो न्यूज़ निकल के आ रही है डिविडेंड की, वो आ रही है फरवरी या मार्च में, और डिविडेंड जो मिलेगा चालीस से पैंतालीस रुपये का। बहुत शानदार डिविडेंड एक मिलने वाला है कंपनी में। अभी देखिए लास्ट में थोड़ा सा चार्ट रीडिंग देख लेते हैं। अब देखिए सीधे हम चार्ट पर आ चुके हैं और चार्ट में देखेंगे ये हमने नीचे लगा रखा है एम ए सी डी सिग्नल, ये आर एस आई, ये भी आर एस आई है और ये है हमारा चार्ट, ये आप देख ही रहे हैं। इसमें देखिए कैसे पता लगता है कि पहले इसको मैं बड़ा कर लेता हूँ। ये देखिए समझाने के लिए बड़ा करना पड़ रहा है। यहाँ देखिएगा एम ए सी डी जो है ब्लैक वाली लाइन एम ए सी डी होती है और जो रेड वाली है ये सिग्नल लाइन होती है, इसको सिग्नल लाइन बोला जाता है। तो इसमें जो है जैसे ही एम ए सी डी लाइन नीचे से इसको सिग्नल लाइन को काटेगी ऊपर की ओर जाएगी तो ये बाई सिग्नल होगा और प्राइस ऊपर की ओर जाएगा। जैसे ही ये नीचे आती है सिग्नल लाइन को काटते हुए तो ये होगा सेल सिग्नल। और आरएसआई पर थोड़ा ध्यान देंगे कि या तो आरएसआई स्टेबल बना हुआ हो या फिर ऊपर की ओर हो थोड़ा सा, मतलब 60 के आसपास हो तो बहुत शानदार है। हमेशा सिग्नल पक्का होगा बिल्कुल, जैसे ही ये लाइन ऊपर को जाएगी और आरएसआई होगा हमारा 60 के आसपास तो हमारा बाय सिग्नल होगा। चलिए इसको देख लेते हैं। देखिए पूरे चार्ट पर ये देखिएगा आप, ये देखिए इसने जो है यहाँ पर कट किया तो ये प्राइस ऊपर गया, यहाँ देखिए कट करके नीचे आई है तो यहाँ से प्राइस नीचे आया। फिर यहाँ देखेंगे आप ये कट करके ऊपर गई थी तो ये प्राइस ऊपर गया था, देख रहे हैं आप। और यहाँ देखिएगा जैसे ये नीचे आई थी तो यहाँ से भी शेयर नीचे आया और ये पीक पर था अपने, तो यहाँ भी ये पीक पर था। तो ये होता है एम ए सी डी सिग्नल, ठीक है। अभी बाय का सिग्नल है हमारे पास, अभी हम इसमें होल्डिंग बना सकते हैं छोटे मोटे प्रॉफिट के लिए, लेकिन ध्यान दीजिएगा कि ये जो है अभी काफ़ी उठ चुका है तो हो सकता है कि नीचे को आए। आज का प्राइस एक्शन ज़रूर देख लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।